Explore India with विकास में आपका स्वागत है। आज हम ऊटी कैसे घूमने जाएं इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। खूबसूरत नीलगिरी की पहाड़ियों के बीच स्थित ऊटी अर्थात उदग मंडलम दक्षिण भारतीय राज्य तमिलनाडु का एक वर्ल्ड फेमस हिल स्टेशन है। ऊटी की प्राकृतिक सुंदरता का आनंद लेने के लिए देशी नहीं अपितु विदेशी पर्यटक भी भारी संख्या में प्रतिवर्ष यहाँ आते हैं। खासकर गर्मियों के महीनों में तो ऊटी पर्यटकों से पूरी तरह भरा रहता है। आप ऊटी में प्रकृति की अद्भुत खूबसूरती का आनंद ले सकते हैं। यदि आपने ऊटी घूमने का प्लान बनाया है तो आपके मन में सबसे पहला सवाल यह उत्पन्न होता है कि ऊटी किस समय घूमने जाना चाहिए। तो इसका जवाब यह है कि आप पूरे साल में कभी भी ऊटी जा सकते हैं, परंतु अप्रैल से जून और सितंबर से नवंबर के बीच ऊटी घूमने का सबसे आइडियल टाइम माना जाता है, क्योंकि इन महीनों में ऊटी का तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस रहता है और ऊटी घूमने में मौसम संबंधी कोई परेशानी नहीं आती है। जुलाई तथा अगस्त में यहाँ बहुत भारी बारिश होती है, जिसके कारण पर्यटक जुलाई तथा अगस्त में यहाँ कम आते हैं, जबकि अक्टूबर से फरवरी के महीनों में ऊटी में कड़ाके की ठंड पड़ती है तथा यहाँ का तापमान 5 डिग्री सेल्सियस से भी कम हो जाता है। इसलिए हमारी आपको सलाह है कि आप ऊटी घूमने का प्लान अप्रैल से जून अथवा सितंबर से नवंबर के बीच बनाइएगा। आपने यह तो तय कर लिया कि आपको ऊटी कब जाना है। अब आपके सामने यह सवाल उत्पन्न होता है कि ऊटी कैसे पहुंचे। तो इसका जवाब है कि ऊटी जाने के लिए हवाई जहाज, ट्रेन और बस आदि के कई विकल्प उपलब्ध हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी माध्यम से ऊटी पहुंच सकते हैं। यदि आप बस द्वारा ऊटी जाना चाहते हैं तो इसके लिए प्रतिदिन बेंगलोर, चेन्नई, मैसूर आदि शहरों से ऊटी के लिए कई सारी लग्जरी बसें चलती हैं। इसके लिए आपको अपने गृहनगर से सबसे पहले बेंगलोर, चेन्नई अथवा मैसूर आदि जगह आना होगा, क्योंकि दिल्ली, मुंबई आदि शहरों से ऊटी के लिए सीधी बस सेवा उपलब्ध नहीं है। जैसे यदि आप बंगलोर पहुंचकर वहां से ऊटी जाना चाहते हैं तो शाम को 8 बजे से रात के 11 बजे तक कई सारी लग्जरी बसें बेंगलोर से ऊटी के लिए चलती हैं, जिनका प्रति व्यक्ति किराया लगभग 700 रुपये होता है तथा यात्रा में 8 घंटे का समय लगता है। बेंगलोर से ऊटी की दूरी 310 किलोमीटर है। यह बसें आपको early morning Ooty bus stand पर छोड़ देंगी, जहां से आप ऑटो रिक्शा अथवा कैब करके अपनी होटल में आराम से पहुंच सकते हैं। गौरतलब है कि ऊटी में कोई हवाई अड्डा अर्थात एयरपोर्ट नहीं है। ऊटी का सबसे निकटतम हवाई अड्डा कोयम्बटूर एयरपोर्ट है, जो कि ऊटी से लगभग 85 किलोमीटर दूर है। एयर इंडिया, इंडिगो और स्पाइस जेट जैसी एयरलाइंस की नई दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, हैदराबाद, अहमदाबाद आदि बड़े शहरों से कोयम्बटूर तक प्रतिदिन कई फ्लाइट्स आती हैं। विदेशों से आने वाले पर्यटक बेंगलोर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरकर वहां से बस द्वारा ऊटी आते हैं। ऊटी के लिए कोयम्बटूर एयरपोर्ट तथा बेंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से टैक्सी और बसें आसानी से उपलब्ध हैं। कोयम्बटूर से ऊटी टैक्सी द्वारा पहुंचने में केवल 3 घंटे लगते हैं तथा कोयम्बटूर से ऊटी तक का टैक्सी का किराया 1500 रुपये के लगभग होता है।
Nilgiri Mountain रेलवे अर्थात ooty toy train में कम से कम एक बार यात्रा करना हर भारतीय का सपना होता है। यह टॉय ट्रेन मेट्टुपालियम नामक स्टेशन से ऊटी तक चलती है। यह ट्रेन नीलगिरी पहाड़ों, खूबसूरत जंगलों तथा बहुत सारी सुरंगों से गुजरती है। ooty toy train 46 kilometre के खूबसूरत ट्रैक पर चलती है। इसमें कोई दो मत नहीं है कि इस टॉय ट्रेन की सवारी आपके परिवार तथा आपके बच्चों को जीवन भर याद रहेगी। हमारी भी आपको यही सलाह है कि आप टॉय ट्रेन से ही ऊटी जाइएगा। यह टॉय ट्रेन मेट्टुपालियम नामक स्टेशन से सुबह 7:10 पर चलती है तथा 12 बजे ऊटी पहुंचती है। यह टॉय ट्रेन केवल 46 किलोमीटर की दूरी लगभग 5 घंटे में तय करती है। यह भी याद रखें कि इस टॉय ट्रेन का टिकट आपको अपनी यात्रा के एक महीने पहले ही ऑनलाइन बुक कराना होगा, क्योंकि हर कोई इस ट्रेन में बैठना चाहता है तथा इस ट्रेन के टिकट की बहुत मारामारी होती है। यदि आप यह सोच रहे हैं कि मेट्टुपालियम नामक स्टेशन पर पहुंचने के बाद टिकट काउंटर से टिकट ले लेंगे तो आप बहुत बड़ी मुश्किल में पड़ सकते हैं, क्योंकि यदि टिकट नहीं मिला तो पूरी यात्रा का प्लान अस्त व्यस्त हो जाएगा। इसलिए हमारी सलाह है कि यदि आप इस टॉय ट्रेन से ऊटी जाना चाहते हैं तो पहले से ही ऑनलाइन टिकट बुक करा लीजिएगा। अब हम बात करते हैं कि मेट्टुपालियम नामक रेलवे स्टेशन पर कैसे पहुंचा जाए। मेट्टुपालियम नामक स्टेशन पर पहुंचने के लिए आप बेंगलोर, चेन्नई अथवा मैसूर आदि रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ सकते हैं। जैसे यदि आप बेंगलोर से मेट्टुपालियम नामक स्टेशन तक जाने के लिए ट्रेन में बैठना चाहते हैं तो बेंगलुरु से मेट्टुपालियम तक के लिए 4 से 5 ट्रेनें रात में 9 बजे से 10:30 बजे के बीच चलती हैं, जो आपको सुबह 7 बजे के पहले अर्थात मेट्टुपालियम से ऊटी के लिए छूटने वाली nilgiri toy train से पहले पहुंचा देंगी। आप यह मत सोचिए कि यदि आपकी ट्रेन लेट हो गई तो टॉय ट्रेन तो छूट जाएगी, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि टॉय ट्रेन में बैठने वाली सारी सवारी इन्हीं ट्रेनों से आती हैं। तो जब तक यह ट्रेनें मेट्टुपालियम रेलवे स्टेशन पर नहीं पहुंच जाती हैं तब तक toy train Mettupalayam railway station नहीं छोड़ती है। यह टॉय ट्रेन बहुत धीमी गति से चलती है तथा कई जगह रुकती रुकती जाती है, तो आप ट्रेन से उतरकर सेल्फी तथा मनमोहक प्रकृति का आनंद भी ले सकते हैं। चूँकि इस ट्रेन की खिड़कियां बहुत बड़ी बड़ी होती हैं तो आपको ट्रेन के भीतर से ही आसपास की सुंदरता मंत्रमुग्ध कर देगी। लगभग 12 बजे टॉय ट्रेन से ऊटी रेलवे स्टेशन पर उतरने के बाद आप टैक्सी, रिक्शा अथवा कैब से अपने होटल के लिए प्रस्थान करें। आप होटल ऑनलाइन ही बुक करें, क्योंकि ऊटी पहुंचने के बाद यदि आप होटल की खोजबीन करेंगे तो होटल भी अच्छा नहीं मिलेगा तथा होटल वाले मनमाना किराया वसूल करेंगे, साथ ही आपका बहुत सारा समय बर्बाद हो जाएगा। इसलिए होटल ऑनलाइन ही बुक करें। अपनी होटल में चेक इन करने के बाद आप नहाकर तथा होटल के ही रेस्टोरेंट में लंच कर लें। लंच करने के बाद आप हाफ डे के लिए टैक्सी या ऑटो रिक्शा बुक कर लें, जिससे आप ऊटी शहर में स्थित लोकल अट्रैक्शंस एक्सप्लोर करने के लिए निकल जाएं।
ऊटी में सबसे पहले आप गवर्नमेंट Botanical Garden देखने जाएं। Government botanical garden Ooty bus stand से केवल 2.5 किलोमीटर दूर है। ऊटी का Botanical Garden 22 हेक्टेयर के विशाल क्षेत्र में फैला फूलों और पेड़ों की 650 से अधिक प्रजातियों से युक्त एक बागवानी क्षेत्र है। इस Botanical Garden को 5 अलग अलग वर्गों जैसे कि fern house, lower garden, Italian garden, conservatory और नर्सरी में बांटा गया है। इस गार्डन में एक अन्य लोकप्रिय आकर्षण फॉसिल ट्री ट्रंक है, जो लगभग 20 मिलियन वर्ष पुराना बताया जाता है। इस गार्डन को अच्छे से एक्सप्लोर करने में आपको कम से कम 2 घंटे का समय लगेगा। अगर आप ऊटी घूमने गए हैं और आपने यह गार्डन नहीं देखा तो आपकी ऊटी ट्रिप अधूरी ही कही जाएगी। Botanical Garden देखने के बाद आप Rose Garden देखने जाएं। Rose garden Ooty bus stand से केवल 2 किलोमीटर दूर है। Rose Garden तथा Botanical Garden के बीच की दूरी भी लगभग 2 किलोमीटर ही है। ऊटी का Rose Garden फोटोग्राफी तथा सेल्फी के शौकीनों के लिए किसी जन्नत से कम नहीं है। Rose Garden 4 हेक्टेयर क्षेत्र में फैला हुआ है। इसमें 20,000 से अधिक किस्म के गुलाब के पौधे लगे हुए हैं। इस गार्डन को एक्सप्लोर करने में आपको लगभग 1 घंटे का समय लगेगा। इसके बाद आप Ooty Lake देखने जाएं। वर्ष 1825 में निर्मित यह झील 2.5 किलोमीटर लंबी है और नीलगिरी पहाड़ियों के बीच में स्थित है। यह झील ऊटी बस स्टैंड से केवल 1.5 किलोमीटर दूर है। ऊटी झील में आप पेडल बोटिंग कर सकते हैं। अपनी पूरी शाम आप इस झील के किनारे बिताएं। इसमें कोई दो मत नहीं है कि इस झील के किनारे बिताई गई यह शाम आपको हमेशा याद रहेगी। आपको जानकर खुशी होगी कि सलमान खान तथा भाग्यश्री की फिल्म मैंने प्यार किया के फेमस सॉन्ग दिल दीवाना बिन सजना के माने ना की पूरी शूटिंग इसी झील के आसपास हुई थी। इस झील के चारों ओर दुकानें भी हैं जहां से आप हैंडीक्राफ्ट आइटम भी खरीद सकते हैं। आप ऊटी झील के पास ही स्थित किसी रेस्टोरेंट में डिनर कर लें तथा वापस अपने होटल में जाकर रेस्ट करें। इस प्रकार खूबसूरत ऊटी में आपका पहला दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात दूसरे दिन सुबह आप ब्रेकफास्ट करके अपने होटल से लोकल साइट सीइंग के लिए पूरे दिन के लिए टैक्सी या रिक्शा करके सबसे पहले मुरुगन मंदिर देखने जाएं। भगवान मुरुगन को समर्पित मुरुगन मंदिर ऊटी की एल्का पहाड़ी पर स्थित है। यह मंदिर ऊटी के बस स्टैंड से केवल 3 किलोमीटर दूर है तथा यहाँ तक पहुँचने में आपको केवल 10 मिनट लगेंगे। इस मंदिर में भगवान गणेश, भगवान शिव, माता पार्वती, भगवान मुरुगन अर्थात कार्तिकेय और नवग्रह की मूर्ति स्थापित है। नीलगिरी पर्वत श्रृंखला की एल्का पहाड़ी पर स्थित यह मंदिर तथा इसके आसपास की प्राकृतिक सुंदरता आपका मन मोह लेगी। यदि आप ऊटी घूमने आए हैं तो इस मंदिर को देखने जरूर जाएं। अद्भुत प्राकृतिक सुंदरता से घिरा ऐसा भगवान मुरुगन का मंदिर देश में आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। इस मंदिर में दर्शन करने तथा आसपास घूमने में आपको 1 घंटे का समय लगेगा। यह मंदिर सुबह 6 बजे से रात को 8 बजे तक खुला रहता है।
ऊटी में इसके बाद आप सेंट स्टीफन चर्च देखने जाएं। यह चर्च ऊटी बस स्टैंड से केवल 2 किलोमीटर दूर है। यह चर्च आज भी विक्टोरियन युग की याद दिलाता है। लकड़ी से बने होने के कारण इस चर्च के अंदर का तापमान हमेशा ठंडा रहता है। यह चर्च सुबह के 10 बजे से दोपहर के 1 बजे तक और दोपहर के 3 बजे से शाम के 5 बजे तक खुला रहता है। इसके बाद आप ऊटी का स्टोन हाउस देखने जाएं। वर्ष 1822 में जॉन सुलिवन द्वारा बनवाया गया यह हाउस ऊटी का पहला बंगला था। अब यह ऊटी का सरकारी संग्रहालय है। यह stone house Ooty bus stand से केवल 3 किलोमीटर दूर है। इस स्टोन हाउस को देखने के लिए पर्यटकों की भीड़ लगी रहती है। इसके बाद आप ऊटी का फेमस फर्न हिल महल, जिसे फर्न हिल रॉयल पैलेस भी कहते हैं, देखने जाइएगा। यह ऊटी के बस स्टैंड से केवल 4 किलोमीटर दूर है। वर्ष 1844 में बना फर्न हिल पैलेस मैसूर के महाराजा का ग्रीष्मकालीन बंगला था। इस महल की भव्यता आपको मंत्रमुग्ध कर देगी। इसके बाद आप पास ही में किसी रेस्टोरेंट में लंच कर लीजिएगा। इसके बाद आप Doddabetta Peak देखने जाएं। 8606 फीट की ऊंचाई पर स्थित Doddabetta Peak दक्षिण भारत का सबसे ऊंचा स्थान है। यह पीक ऊटी बस स्टैंड से लगभग 9 किलोमीटर दूर है तथा यहाँ तक पहुँचने में आपको 20 मिनट का समय लगेगा। आप यहाँ से नीलगिरी के लुभावने दृश्य देख सकते हैं। चोटी का शीर्ष आपको मंत्रमुग्ध कर देगा। Doddabetta Peak पर एक दूरबीन घर अर्थात टेलीस्कोप हाउस है, जिसमें 2 दूरबीन लगी हैं जो इस पीक के आसपास का मनोरम दृश्य आपको दिखाएंगी। इसके बाद आप ऊटी टी एस्टेट देखने जाएं। इसे ऊटी टी फैक्ट्री तथा ऊटी टी म्यूजियम के नाम से भी जाना जाता है। यह ऊटी बस स्टैंड से केवल 5 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर आप चाय की पत्तियों से चाय बनाने की पूरी प्रक्रिया देख सकते हैं। सैकड़ों तरह की चाय टेस्ट कर सकते हैं, चाय खरीद भी सकते हैं। टी एस्टेट सुबह 6 बजे से शाम को 6 बजे तक खुला रहता है। टी एस्टेट देखने के बाद आप अपने होटल में डिनर करें तथा रेस्ट करें। इस प्रकार ऊटी में आपका दूसरा दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात तीसरे दिन आप सुबह जल्दी उठकर तैयार हो जाएं। होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से पूरे दिन के लिए टैक्सी कर लें, जो लगभग 2000 रुपये में बुक हो जाएगी। अब आप इस टैक्सी से ऊटी से लगभग 13 किलोमीटर दूर ऊटी मैसूर रोड पर स्थित कलहट्टी झरना देखने जाएं। यह झरना केवल ऊटी ही नहीं अपितु देश के 10 सबसे खूबसूरत झरनों में से एक माना जाता है। इस झरने तक पहुंचने के लिए ऊटी के कलहट्टी गांव में आपको अपनी टैक्सी पार्क करके वहां से तकरीबन 2 किलोमीटर पैदल चलकर जाना होगा। इस झरने को देखने प्रतिदिन हजारों टूरिस्ट आते हैं। यह माना जाता है कि हिंदू संत अगस्त्य कभी यहाँ रहा करते थे। इस झरने को देखने के बाद आपका वापस जाने का मन ही नहीं करेगा। आप इस झरने के बहते हुए पानी से बाहर ही नहीं निकलना चाहेंगे।
कलहट्टी झरना देखने के बाद आप ऊटी मैसूर रोड पर ही स्थित पैकारा वाटरफॉल देखने जा सकते हैं। यह झरना ऊटी से लगभग 20 किलोमीटर दूर है। यहाँ झरने के पास ही रेस्टोरेंट भी हैं, जहाँ आप झरने को देखते हुए लंच का आनंद ले सकते हैं। इसके बाद आप साइलेंट वैली में स्थित एमराल्ड लेक तथा Avalanche Lake देखने जाएं। यह दोनों लेक पास पास स्थित है तथा इनकी दूरी ऊटी बस स्टैंड से 18 से 21 किलोमीटर के बीच है तथा यहाँ तक पहुँचने में 40 से 45 मिनट का समय लगता है। लेक से वापस लौटते समय आप वैक्स म्यूजियम देखने जाएं। यह वैक्स म्यूजियम ऊटी के बस स्टैंड से केवल 3 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर मोम से बनी प्रतिष्ठित हस्तियों की मूर्तियाँ देखने को मिलेंगी। यह वैक्स म्यूजियम मैडम तुसाद के वैक्स म्यूजियम की तर्ज पर बनाया गया है। यहाँ पर एंट्री फीस लगेगी तथा इसे घूमने में 1 घंटे का समय लगेगा। इसके बाद आप अपने होटल में डिनर करके रेस्ट करें। इस प्रकार ऊटी में आपका तीसरा दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात चौथे दिन आप सुबह उठकर तैयार हो जाएं। होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से पूरे दिन के लिए टैक्सी कर लें, जो लगभग 2000 रुपये में बुक हो जाएगी। अब आप ऊटी से 42 किलोमीटर दूर स्थित निडल रॉक व्यू पॉइंट देखने जाइएगा। यहाँ पर आपको लगभग 1 किलोमीटर ट्रैकिंग करते हुए जाना होगा, क्योंकि यहाँ तक वाहन नहीं पहुँच सकते हैं। जिस जगह आप अपनी गाड़ी पार्क करेंगे वहाँ से आपको पैदल पैदल निडल रॉक व्यू पॉइंट तक पहुँचने में लगभग आधा घंटा लगेगा। निडल रॉक व्यू पॉइंट प्रतिदिन सुबह 7 बजे से शाम को 5 बजे तक खुला रहता है। इस स्थान पर पहुंचकर आपको ऐसा लगेगा कि आप एवरेस्ट शिखर पर पहुंच गए हैं। इस जगह पर आप बादलों को अपने हाथों से स्पर्श कर सकते हैं। यदि आपके साथ 5 साल से कम उम्र के छोटे बच्चे तथा बुजुर्ग लोग हैं तो आप इस पॉइंट को देखना अवॉइड भी कर सकते हैं, क्योंकि इस स्थान पर पहुंचने में आपको खड़ी चढ़ाई चढ़नी होगी। निडल रॉक व्यू पॉइंट देखने के बाद आप मुदुमलाई टाइगर रिजर्व देखने जाएं। यह टाइगर रिजर्व ऊटी से 55 किलोमीटर दूर है तथा यहाँ तक पहुँचने में आपको 1.5 घंटे का समय लगेगा। यहाँ पर आप जीप या बस में बैठकर टाइगर देख सकते हैं तथा जंगल में हाथी की सवारी का आनंद ले सकते हैं। इसके बाद आप मुदुमलाई टाइगर रिजर्व में जो रिजॉर्ट्स हैं वहाँ के रेस्टोरेंट में लंच कर लें। यहाँ पर घूमने में आपको 3 से 4 घंटे का समय लगेगा। यहाँ घूमने में आपको हर एक्टिविटी का टिकट लेना होगा तथा एलिफेंट सफारी तथा जीप सफारी का टाइम भी आपको मैनेज करना होगा। जीप सफारी बहुत महंगी है, जो लगभग 3000 रुपये है, इसलिए आप बस सफारी को प्राथमिकता दें जो 150 रुपये में हो जाएगी। आप मुदुमलाई टाइगर रिजर्व देखने के बाद वापस ऊटी के लिए निकल जाएं। वापस लौटते समय रास्ते में चॉकलेट म्यूजियम ज़रूर देखिएगा। चॉकलेट म्यूजियम सुबह 9 बजे से शाम को 7 बजे तक खुला रहता है। यदि आप ऊटी घूमने आए हैं और आपके साथ बच्चे हैं तो आपको चॉकलेट म्यूजियम देखने ज़रूर जाना चाहिए। Chocolate museum Ooty bus stand से केवल 5 किलोमीटर दूर है। यहाँ आपको तथा आपके बच्चों को अलग अलग तरह की हज़ारों तरह की चॉकलेट टेस्ट करने को मिलेंगी। आप यहाँ अलग अलग टेस्ट और वैरायटी की चॉकलेट बनाना भी सीख सकते हैं।
आप यहाँ से घर ले जाने के लिए चॉकलेट खरीद भी सकते हैं। चॉकलेट म्यूजियम की एंट्री फीस केवल 20 रुपये है तथा एंट्री के समय एक बड़ी सी चॉकलेट फ्री में खाने को भी मिलती है। आप एक बात नोट कर लें कि इस चॉकलेट म्यूजियम से आपको अपने बच्चों को बाहर निकालने में पसीना आ जाएगा। इसके बाद आप अपनी होटल में जाकर डिनर करें तथा रेस्ट करें। पांचवें दिन आप सुबह ब्रेकफास्ट करें तथा coonoor जाने के लिए अपने होटल से चेकआउट करें। ऊटी से coonoor की दूरी केवल 20 किलोमीटर है तथा बस अथवा टैक्सी से यहाँ पहुँचने में आधा घंटा लगेगा। यदि आप टैक्सी से यहाँ आएंगे तो टैक्सी का किराया लगभग 1000 रुपये लगेगा। आप ऊटी से coonoor हेरिटेज ट्रेन से भी जा सकते हैं। ऊटी से coonoor के लिए 4 हेरिटेज ट्रेन चलती हैं। पहली ट्रेन सुबह 9:15 बजे, दूसरी दोपहर 12:15 बजे, तीसरी दोपहर 2 बजे तथा चौथी शाम को 6 बजे चलती है। ऊटी से coonoor हेरिटेज ट्रेन का टिकट आराम से तत्काल मिल जाता है। ऊटी से coonoor तक हेरिटेज ट्रेन लगभग 1 से 1.25 घंटे में पहुंच जाती है। आप पहली ट्रेन जो सुबह 9:15 बजे ऊटी से coonoor के लिए निकलती है उसमें बैठिएगा। यह आपको 10:30 बजे coonoor ड्रॉप कर देगी तथा इस तरह आपको coonoor घूमने के लिए काफ़ी समय मिलेगा। coonoor रेलवे स्टेशन या बस स्टैंड से आप टैक्सी या रिक्शा द्वारा अपनी ऑनलाइन बुक होटल में चेक इन करें तथा होटल में लंच कर लें। लंच करने के बाद आप coonoor के लोकल अट्रैक्शंस देखने टैक्सी या रिक्शा से निकल जाएं। आपको आपके होटल के रिसेप्शन से या होटल के बाहर से आराम से टैक्सी या रिक्शा मिल जाएगा। आप coonoor में सबसे पहले सिम्स पार्क देखने जाइएगा। इसके बाद आप coonoor में जॉर्ज चर्च तथा सेंट्स चर्च देखने जाइएगा। इसके बाद आप coonoor में वेलिंगटन गोल्फ कोर्स देखने जाइएगा। इसके बाद आप अपने होटल में आकर डिनर करें तथा रेस्ट करें। इस प्रकार आपकी इस ट्रिप का पांचवा दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात छठे दिन आप सुबह जल्दी उठकर तैयार हो जाएं। होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से आधे दिन के लिए टैक्सी कर लें जो लगभग 1000 रुपये में बुक हो जाएगी। आप चाहें तो अपनी होटल से पैदल ही coonoor बस स्टैंड आ जाएं तथा वहां से टैक्सी बुक कर लें। टैक्सी बुक करने के बाद आप सबसे पहले डॉल्फिन नोज व्यू पॉइंट देखने जाएं। डॉल्फिन नोज व्यू पॉइंट एक चोटी है जो डॉल्फिन की नाक के आकार की है। Dolphin nose view point Coonoor से लगभग 10 किलोमीटर दूर है। सारे टूरिस्ट सुबह के समय ही डॉल्फिन नोज व्यू पॉइंट देखने जाते हैं क्योंकि उस समय बादल आपको छूकर गुजरते हैं तथा डॉल्फिन नोज से नीलगिरी पहाड़ियों का बहुत ही विहंगम दृश्य दिखाई देता है। यहाँ से दिखाई देने वाले दृश्य को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता है। आपको यहाँ तक पहुँचने के लिए थोड़ा पैदल भी चलना पड़ता है क्योंकि आपकी टैक्सी की parking dolphin nose view point से कुछ दूर होती है।
लेम्स रॉक coonoor का एक और प्रसिद्ध पर्यटक आकर्षण है। लेम्स रॉक पर्यटक स्थान डॉल्फिन नोज व्यू पॉइंट के रास्ते में ही पड़ता है, इसलिए आप इस टूरिस्ट स्पॉट को भी देखने जाइएगा। coonoor से 8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित लेम्स रॉक से पर्यटकों को कोयम्बटूर के मैदानी भागों का शानदार नज़ारा दिखता है। इस स्थान का नाम कैप्टन लेम्स के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने इस स्थान तक पहुंचने के लिए रास्ता बनाया था। लेम्स रॉक देखने के बाद आप वापस coonoor आ जाएं तथा किसी रेस्टोरेंट में लंच कर लें। इसके बाद आप टैक्सी वाले को कह दें कि वह आपको कत्तेरी पार्क छोड़ दे। इसके बाद आप वहां पहुंचकर टैक्सी छोड़ दें तथा कत्तेरी पार्क एक्सप्लोर करें। इसके बाद आप चाहें तो coonoor में शॉपिंग भी कर सकते हैं। शॉपिंग सेंटर जाने के लिए रिक्शा कर लें। इसके बाद आप अपनी होटल आकर डिनर करें तथा होटल से चेकआउट करें तथा शाम की या रात की बस से अपने गृहनगर के लिए निकल जाएं। coonoor से ओवरनाइट कई बसें बेंगलोर, चेन्नई अथवा मैसूर के लिए चलती हैं। इस प्रकार आपकी यह ट्रिप सुखद यादों के साथ संपन्न होती है। अब हम इस यात्रा से जुड़ी कुछ प्रमुख बातों पर चर्चा करते हैं। यदि आप coonoor के होटल में नहीं ठहरना चाहते हैं तो आप ऊटी से भी टैक्सी करके coonoor घूमने आ सकते हैं, परंतु उसमें समस्या यह है कि आप coonoor को अच्छे से एक्सप्लोर नहीं कर पाएंगे तथा बहुत भागदौड़ हो जाएगी एवं टैक्सी का खर्चा भी बहुत बढ़ जाएगा। ऊटी की तुलना में coonoor के होटल बहुत सस्ते हैं, तो 2 दिन ऊटी की जगह coonoor में रुकने से होटल के किराए में भी आपकी काफ़ी बचत हो जाएगी। यदि आपके साथ बच्चे तथा बुजुर्ग लोग हैं तो इस यात्रा में गर्म कपड़े हमेशा अपने साथ रखिएगा, क्योंकि यहाँ का मौसम काफ़ी ठंडा होता है तथा जरा सी लापरवाही से सर्दी तथा जुकाम हो सकता है। इस यात्रा में चप्पल की जगह अच्छी क्वालिटी के जूते ही पहनिएगा, क्योंकि कई जगह फिसलन भरी होती हैं तो जूते ज़्यादा अच्छी ग्रिप प्रदान करते हैं। भोजन में भी साउथ इंडियन टच ही मिलेगा, अर्थात नॉर्थ इंडियन खाने जैसा स्वाद आपको यहाँ नहीं मिलेगा। यदि आपके ग्रुप में से किसी को घुटने में दर्द की शिकायत है तो उसे इस ट्रिप में थोड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि इस यात्रा में काफ़ी पैदल चलना पड़ता है। अब हम इस 6 दिन की ऊटी coonoor ट्रिप के कुल खर्चे की बात करते हैं। अब हम 6 दिन की इस ऊटी coonoor ट्रिप के अधिकतम कुल खर्च की बात करते हैं। 4 लोगों का आने जाने का ट्रेन तथा बस का कुल किराया 7,000 रुपये। 4 लोगों का 6 दिन का टैक्सी का कुल किराया लगभग 6,000 रुपये। 4 लोगों का 6 दिन का होटल का किराया लगभग 6,000 रुपये। 4 लोगों का 6 दिन का भोजन का खर्च 8,000 रुपये। 4 लोगों का 6 दिन का साइट सीइंग तथा एक्टिविटी का खर्च 3,000 रुपये। 4 लोगों का ऊटी coonoor में 6 दिन का अधिकतम कुल खर्च 30,000 रुपये। इसे हम 4 से डिवाइड करते हैं तो प्रति व्यक्ति अधिकतम कुल खर्च 7,500 रुपये आएगा। इस प्रकार आप केवल 7,500 रुपये में शानदार तरीके से टैक्सी को शामिल करते हुए ऊटी coonoor घूम सकते हैं। यदि आप टैक्सी की जगह ऑटो रिक्शा या शेयर टैक्सी का इस्तेमाल करते हैं तो यात्रा खर्च और कम हो जाएगा। तो अब इंतजार मत कीजिए, जल्दी ही ऊटी तथा coonoor घूमने का प्लान बनाइए।
यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उपयोगी लगी हो तो प्लीज़ हमारे channel explore India with Vikas को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.